तो गाइस यहाँ पे ये जो मंथ है ना वो बहुत बड़ा धोखेबाज निकल के आ रहा है। यहाँ पे गाइस मैंने ओला स्कूटर पहले ही दिन से 15 अगस्त से बुक करके रखा है और इसको ख़रीदना था 8 तारीख को, लेकिन 8 तारीख को वो जो है डिले हो गया। तो हर चीज़ यहाँ पे डिले होते जा रही है गाइस। वैसा ही गाइस यहाँ पे jio phone next जो है वो डिले हो चुका है। यहाँ पे गाइस कब तक लॉन्च होगा सारा कुछ मैं आपको एक स्पेसिफिक डेट भी बताऊंगा और सारा कुछ इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा, क्या रीज़न है सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। बात करें गाइस jio phone next की, तो यहाँ पे गाइस jio phone next के डिले होने के साथ साथ एक और बहुत बड़ा न्यूज़ आया है सामने में कि गाइस जो jio phone next है उसके साथ एक jio phone का जो है एक और वेरिएंट लॉन्च हो सकता है जिसको jio phone advance बोला जा रहा है। यहाँ पे प्रो वगैरह कुछ यूज़ नहीं किया जा रहा है, तो ये बात मुझे अच्छी लगी है। अब गाइस बात करें jio phone next की प्राइस वगैरह सारा कुछ मैंने आपको पहले ही बता दिया है, पहले भी मैंने आपको बताया है, तो वीडियो आई बटन में अटैच कर रहा हूँ गाइस, उस वीडियो को देखिए अगर आपको प्राइस वगैरह जानना है, स्पेसिफिकेशन क्या होंगे, सारा कुछ मैंने उस वीडियो में आपको बता रखा है। तो प्राइस अराउंड 3500 के आसपास हो सकता है। लेकिन गाइस यहाँ पे ये भी निकल के आ रही है कि डिले हुआ है तो कुछ और ज़्यादा मज़ा आने वाला है। गाइस यहाँ पे डिले हुआ है, अब ये जो फ़ोन है हम लोग को दिवाली के आसपास देखने को मिलेगा, आगे जाके एक स्पेसिफिक डेट मैं आपको बताऊंगा। और वहीं पे गाइस डिले हुआ है और साथ में यहाँ पे लोगों का कहना है, ऐसे लीक्स निकल के आ रहे हैं कि यहाँ पे गाइस ये जो फ़ोन है और ज़्यादा अच्छा होने वाला है। अच्छा मतलब गाइस इन द सेंस यहाँ पे इसका जो प्राइस है और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव हो सकती है। यहाँ पे गाइस एक लीक ये निकल के आई है कि ये फ़ोन आप सिर्फ पाँच सौ रुपये में ले सकते हो, सिर्फ पाँच सौ रुपये में आप इस फ़ोन को ले सकते हो। और कंपनी का जो है टारगेट है वो बहुत ज़्यादा, मतलब गाइस यहाँ पे पाँच करोड़ से भी ज़्यादा फ़ोन को सेल करना चाहती है। यहाँ पे गाइस तो बहुत ज़्यादा अमाउंट है, बहुत ज़्यादा नंबर है, बहुत ज़्यादा फ़ोन्स बनने वाले हैं। इसी वजह से गाइस क्या है जो मटेरियल का भी शॉर्टेज चल रहा है, अभी न्यूज़ वगैरह में आपने देखा होगा सेमीकंडक्टर शॉर्टेज चल रहा है और भी बहुत सारे जो हैं यहाँ पे कोविड की वजह से सारा कुछ शॉर्टेज चल रहा है। इसलिए अभी जो है आप देख रहे होंगे माइक्रोमैक्स ने फ़ोन लॉन्च किया, वो नए प्रोसेसर के साथ लॉन्च किया। यहाँ पे लोग नए प्रोसेसर में भी स्विच कर रहे हैं, यही वजह है। और एक तरह से अच्छा भी गाइस कि नए प्रोसेसर को लोग यूज़ कर रहे हैं तो उनका भी क्या है अच्छा फ़ायदा हो रहा है और हमको उनके बारे में जानने का मौका भी मिल रहा है। बाकी स्पेक्स तो अच्छे ही होंगे गाइस, परफॉर्मेंस अच्छा देगा तो लोग नए प्रोसेसर के ऊपर भी ट्रस्ट करेंगे। जैसा कि पहले स्नैपड्रैगन ही था, फिर मीडियाटेक आया तो मीडियाटेक को आज सब लोग पसंद करते हैं। वैसे गाइस अभी यूनिसॉक भी है वो आया है, फिर यूनी एस ओ सी कुछ नाम है उसका, वो भी आया है माइक्रोमैक्स में, तो वो भी अच्छा प्रोसेसर है। तो ऐसा ही गाइस यहाँ पे हम लोग को क्या है नए नए चीज़ देखने को मिल रहे हैं। शॉर्टेज हुई है तो एक तरफ से अच्छी भी बात है गाइस यहाँ पे।
शॉर्टेज हुई है गाइस, तो यहाँ पे गाइस जो है jio phone next आपको पाँच सौ रुपये में देखने को मिल सकता है। और पाँच सौ रुपये में इसलिए बोल रहा हूँ गाइस क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे ऑफर्स चलने वाले हैं, बहुत सारे बैंक के साथ आपको जो है कोलैबोरेशन देखने को मिलेगा जियो का। और वहीं पे गाइस आप इस फ़ोन को पाँच सौ रुपये में ख़रीदने के बाद यहाँ पे ये भी सुनने में आया गाइस कि अगर बैंक वगैरह आप नहीं यूज़ करना चाहते तो आपको गाइस महीने में इतने रुपए का रिचार्ज करना पड़ेगा। जो रिचार्ज अमाउंट होगा वो आपके मंथली रिचार्ज से कुछ ज़्यादा अमाउंट होगा, उसके साथ आपका ईएमआई भी पड़ जाएगा और साथ में जो है आपको महीने का रिचार्ज भी मिलता रहेगा। तो ऐसा कुछ भी हो सकता है गाइस यहाँ पे सुनने में आया, और सुनने में तो बहुत अच्छा स्कीम लग रहा है गाइस। यहाँ पे महीने का एक रिचार्ज तरह से कराना है और बहुत ही हल्का लगेगा गाइस। अगर कोई पहली बार फ़ोन लेना चाहता है, उसके पास पैसे नहीं है, तो उसके लिए बहुत ही हल्का लगने वाला है। और जियो के साथ फ़ोन मिलके बना रहा है तो गाइस मुझे लगता है कि स्लो वगैरह कुछ नहीं होगा। अब प्राइस के हिसाब से गाइस आपको तो समझना चाहिए कि ये फ़ोन किस लायक है और कैसा होगा और कैसा परफॉर्मेंस देगा। लेकिन गाइस जिन्होंने कभी फ़ोन यूज़ नहीं किया है, जो फ़ोन यूज़ करना चाहते हैं या फिर एक एक्सपीरियंस करना चाहते हैं कम प्राइस में, तो यहाँ पे उन लोगों के लिए बहुत अच्छा फ़ोन है और इन लोगों को ही यहाँ पे टारगेट किया गया है। तो मुझे गाइस ये फ़ोन अच्छा लगा, जिन्होंने कभी यूज़ नहीं किया उनके लिए भी बहुत अच्छा है। तो होप गाइस यहाँ पे जो ये फ़ोन है बहुत ज़्यादा धमाल मचाएगा। दिवाली के टाइम ये जो फ़ोन वो डिले हो गया है दिवाली के टाइम तक। और यहाँ पे गाइस एक स्पेसिफिक डेट की अगर मैं बात करूँ तो ये जो फ़ोन है 10 सितंबर को लॉन्च होने वाला था, लेकिन गाइस अब ये डिले हो गया है दिवाली तक। तो ये जो फ़ोन है अब इस दिवाली के टाइम पे लॉन्च होगी। अराउंड डेट की बात करें तो 1 नवंबर से 10 नवंबर के बीच ये जो फ़ोन है वो लॉन्च हो सकती है गाइस। और यहाँ पे गाइस बात किया जा रहा है कि 10 नवंबर इसका नेक्स्ट लॉन्चिंग डेट हो सकता है। और साथ में गाइस आपको और भी एक्स्ट्रा फीचर्स और लेट हुआ है, डिले हुआ है, इसकी वजह से आपको एक नया वेरिएंट भी साथ में देखने को मिलेगा। मतलब दो वेरिएंट एक साथ लॉन्च होंगे। सेकंड वेरिएंट होगा जो इसके प्राइस का डबल होगा, साढ़े तीन हज़ार फर्स्ट का है तो एडवांस का जो है साढ़े छः हज़ार के अराउंड हो सकता है। देखने वाली बात रहेगी गाइस कि यहाँ पे जियो जो है वो दिवाली के टाइम पे कैसा धमाल मचाएगा, पटाखों के धमाल से ज़्यादा धमाल मचा पाता है या फिर देखते हैं क्या होता है, वो आगे पता चलेगा। लेकिन गाइस इस मंथ बहुत कुछ डिले होते जा रहा है, यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स आने वाले थे। बाकी गाइस आप लोगों में से कौन-कौन ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर के लिए एक्साइटेड है या फिर कोई लेने वाला है तो प्लीज़ कमेंट में मेरे साथ ज़रूर बात करना, या फिर Instagram में मुझे मैसेज कर सकते हो गाइस। और फ़ोन से रिलेटेड कोई भी क्यूरीज है गाइस तो आप मैसेज कर सकते हो, सभी को मैं रिप्लाई देता हूँ और कमेंट का भी रिप्लाई देता हूँ। लेकिन गाइस कमेंट में क्या है, कन्वर्सेशन लॉन्ग हो जाता है, दस बारह रिप्लाई ऐड हो जाते हैं, तो उस टाइम मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है रिप्लाई करने में, क्योंकि मुझे सारे जो रिप्लाई हैं वो शो नहीं करते हैं। तो इस वजह से गाइस मैं रिकमेंड करता हूं सभी को कि आप मुझे अगर लॉन्ग कन्वर्सेशन है तो Instagram में मैसेज करिए, मैं सभी को रिप्लाई देता हूं। सो होप गाइस यहाँ पे आपको जियो से रिलेटेड, jio phone next से रिलेटेड सारी जानकारी मिल गई होगी, क्या है, क्यों रीज़न है, सारा कुछ आपको पता लग गया होगा गाइस। तो वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, and thanks for watching guys.